हाँ तुमने बिल्कुल सही देखा तुम सिर्फ एक मोबाइल से पबजी, सीओडी, फ्टीफायर या कोई भी गेम यूट्यूब पर खेल सकते हो चलना मोबाइल से भी धंकी स्ट्रीम होती है क्या हाँ भाई हाँ सिर्फ धंकी नहीं बलकि सिर्फ एक मोबाइल से तुम मेथट से ये एनिमेशन डालना भी पॉसिबल है एंड इससे बहले कि तुम इंट्रो स्किप मारो लिसें टू दिस तुम कोई भी लाइव स्ट्रीम टुटोरियल देख लो तुमें सब बताएंगे कि अपने अकाउंट से लॉग इन करो एंड लाइव शुरू कर दो एंड वैसे तो ये method भी secure ही है बट इसी वीडियो में मैं तुम्हें एक ultra secure method के बारे में बताने वाला हूँ जिसे मैं तो हमेशा use करता हूँ and इसको use करके तुम भी live तो कर पाओगे लेकिन तुम्हें अपने account में login भी नहीं करना पड़ेगा and ये सब होने वाला है सिर्फ एक mobile से बिना watermark के and for free so let's begin so वैसे तो योट्यूपर bgmi, free fire, coda या कोई और game live खेलने के काफी तरीके हैं बट आज मैं तुम्हें काफी तकड़ा बट बहुत ही simple तरीका बताने वाला हूँ and again ये 100% free तो है ही इसमें कोई watermark भी नहीं आने वाला है तो सबसे बहले तो play store या app store में जाकर या description वाली link पर click करके इस prism live studio नाम की application को download और install कर लो ये करने के बाद जब तुम एप खोलोगे तो तुम्हें कुछ ऐसा interface दिखेगा again कोई भी account यूज करके यहां login कर लो and app open हो जाएगा trust me बड़ा ही simple काम है बस दो मिनट ध्यान से सुनो and तुम भी ऐसी तगड़ी live stream कर पाओगे so app open होने के बाद हमें click करना है ready यहां हमसे पूछेगा कि live stream करनी तो है पर करनी कहां है तो अभी के लिए हम यहां select कर लेते हैं YouTube अब उस ultra secure method के बारे में थोड़ी देर में बताऊंगा अभी मुझे जिस channel पर live जाना है मैं उससे login कर लूँगा login करने के बाद तुम यहां select कर सकते हो public live करनी है private करनी है या unlisted मैं फिलाल यहां public select कर लेता हूँ इसके बाद हमारी stream का सबसे main काम आएगा यानि उसका title और description set करना so ये भी कर लेते हैं but एक चीज़ ध्यान रखना इसी वीडियो के end में तुम्हें live stream करके 1000 subscribers लेने के तरीके के बारे में ब video एंट तक जरूर देखना फिल्हाल अगर तुम directly यहां click करते हो तो तुम्हारी live stream शुरू हो जाएगी लेकिन भाई सिर्फ इतना करने से तुम्हें watermark भी आएगा तुम्हारी stream की quality भी कम हो सकती है and professional भी नहीं लगेगी because अभी तक हमने intro तो लगाए नहीं है तो सबसे वह free और professional live stream कैसे करें so again तुम्हें just अपने channel name के नीचे एक option दिखेगा वहाँ click कर दो and कुछ settings open हो जाएंगी सबसे पहले तो यह adaptive bit rate off कर दो and फिर resolution अपने हिसाब से choose करने के बाद आओ bit rate पर अब bit rate का मतलब होता है कि live stream करने के लिए हर एक second में तुम्हारा data कितना use हो रहा है यह बहुत जादा कम कर दोगे तो obviously data कम use होगा even stream lag भी नहीं करने वाली लेकिन stream की quality बहुत खराब हो जाएगी ऐसी अगर तुम 6000 का bit rate चूज कर लेते हो तो एक घंटे live करने के लिए तुम तो मैं अभी 4000 bit rate यूज करूँगा because इसमें stream quality भी मस्त होगी कोई lag भी नहीं होगा and तुम HD में भी बढ़िया से stream कर पाओगे so अब हमें करना है left swipe और जाना है prism के right side में यहीं वो जगह है जहांसे तुम अपनी live में chats लगा सकते हो animation यूज कर सकते हो और भी बहुत कुछ तो मैंने अल्रेडी एक intro बनाया हुआ है तो मैं simply यहां click करके उसे section में ले आऊँगा तुम चाहो तो यहां से music भी add कर सकते हो अगर तुम्हे animation का use करना है तो text में जाकर थोड़ा सा नीचे वो भी मिल जाएगा ऐसे ही external widgets, chat box, सब available है तो यह सब तुम खुद explore कर लेना फिलहाल यह तीन चीज़े import करने के बाद सीधे आ जाते हैं अपने main interface पर और जल्दी से अपना thumbnail और intro लगा लेते हैं जो की obviously live में यूज होने वाला है यह करके phone को landscape mode में कर लेना because अब game phone सीधा करके तो खेलोगे नी अब इतना सब करने के बाद इंतजार खत्म हुआ एंड हम क्लिक करते हैं go live पर बट इससे वहले ज़रा comment करो तुम्हें pubg better लगता है या free fire देखते हैं किसके जाधा fans हैं also एक और चीज बिना login करे live जाना है तो channel connect करते time instead of option 1 rtmp choose कर लो एंड वहां अपने stream की और stream url को use कर करके चलते हैं YouTube live करने so go live पर क्लिक करते ही हम अपने phone से live जा चुके हैं and यह दूसरी लोगों को कुछ ऐसा दिखने वाला है सबसे बहले तो अपना intro ही play होगा चाहो तो तो तुम्हें से skip भी कर सकते हो बट मैं इसे पूरा चलने देता हूं उसके बाद तुम्हें बस right में जाकर screen cast पर click करना है and तुम्हें पूरे 3 seconds मिलेंगे and उसके बाद जो भी तुम्हारी screen पर आएगा वो सब live जाने वाला है तो मैंने already bgmi खोल रखाता मैं भी दुबारा open कर लूँगा and there you go we are live यहां तुम अपनी voice on off कर सकते हो game की audio को on off कर सकते हो chats on off कर सकते हो and even अपने camera क on या off रख सकते हो and यह सब दूसरे लोगों को ऐसा मस्त सा दिखने वाला है तो भाई जितनी देर live करना करो and उसके बाद तुम live stream end करके इसको save भी कर सकते हो नहीं करना तो मत करो तो देख लो भाई कितना easy है mobile से live stream करना लेकिन क्या तुम्हें पता है सिर्फ एक live stream से तुम हजारो सब्सक्राइबर्स गेन कर सकते हो and इसका एक मस्त सा तरीका है लेफट वाली वीडियो पर क्लिक करो और जान लो बागी वीडियो लाइक तो करी देना